Hello friends, this is SP Singh and welcome to Smarter Everyday. प्यारे दोस्तों, CTET दिसंबर 2024 को टारगेट करते हुए हमारी SST की क्लासेस कंटिन्यू हैं, जिसमें हमारी जो हिस्ट्री चल रही थी क्लास सिक्स की हिस्ट्री वह कंप्लीट हो गई, ठीक है। और जियोग्राफी जो थी क्लास सिक्स की वह भी कंप्लीट हो गई। ओके, क्लास सिक्स की हिस्ट्री क्लास और क्लास सिक्स की जियोग्राफी कंप्लीट हो गई है। प्लेलिस्ट बनी हुई है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहां से सभी वीडियोस को सीक्वेंस में देख सकते हैं। जियोग्राफी तो क्लास सेवन्थ की चल रही है इस समय। इस समय जो जियोग्राफी हम पढ़ा रहे हैं वो क्लास सेवन्थ की चल रही है, और आज से क्लास सेवन्थ की हिस्ट्री भी आपकी शुरू हो गई है, क्योंकि कल की क्लास में हिस्ट्री कंप्लीट हो गई है। और आज से ये जो फर्स्ट चैप्टर है आपका, ये क्लास सेवन्थ की हिस्ट्री का फर्स्ट चैप्टर है। इसके बाद हम क्लास एट की हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी अभी बची है, इनको शुरू करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। देखिए, पहला चैप्टर है प्रारंभिक कथन, हजार वर्षों के दौरान हुए परिवर्तनों की पड़ताल, जांच पड़ताल। ओके, अच्छा चैप्टर है, बड़ा चैप्टर है, आपको बहुत कंसंट्रेट होकर के चीज़ों को समझते हुए चलना है। ओके, तो आइए शुरू करते हैं। जो भी विद्यार्थी क्लास में लास्ट तक बना रहता है डेफिनेटली आज बहुत कुछ सीखने वाला है। देखिए, यहाँ पर कह रहा है मानचित्र एक और दो पर नजर डालिए। एक और दो कौन कौन है? ये जो मानचित्र आप देख पा रहे हैं सामने, यह आपका मानचित्र नंबर एक है। ओके, और जो दूसरा मानचित्र है वो यहाँ पे दिया है, ये रहा, ये आपका मानचित्र नंबर, सॉरी, ये जो है यह आपका मानचित्र नंबर दो हो गया। दोनों पे आपने नजर डाल ली, ये एक हो गया, ये दो हो गया और ये एक हो गया। अब जो, अब ये कहता है मानचित्र एक, ये अरब भूगोलवेत्ता, कहाँ के हैं ये? अरब के हैं। कौन है? भूगोलवेत्ता है, ठीक है। अल अद्रीशी नाम है इनका। इन्होंने ग्यारह सौ चौवन में इसको बनाया था। ये जो मानचित्र है इसको ग्यारह सौ चौवन में बनाया गया था, ठीक है। कौन है ये? ये अरब के भूगोलवेत्ता हैं, इनका नाम है अल इद्रीशी। यहाँ जो नक्शा दिया गया है वह उसके द्वारा बनाए गए दुनिया के बड़े मानचित्र का एक सिर्फ हिस्सा है और भारतीय उपमहाद्वीप को दर्शाता है। किसको दर्शा रहा है? ये जो मानचित्र है ये भारतीय उपमहाद्वीप को दर्शा रहा है। बहुत पुराना, ग्यारह सौ चौवन में बनाया गया है। अरब के भूगोलवेत्ता थे अल इद्रीशी, उन्होंने इसको बनाया था। इतनी बात क्लियर होती है, वेरी गुड। आगे बढ़ते हैं। मानचित्र दो, एक फ्रांसीसी मानचित्रकार ने सत्रह सौ बीस में बनाया था। जो मानचित्र दो अभी हमने नीचे देखा था, इसको फ्रांस के मानचित्रकार थे, उन्होंने बनाया था सत्रह सौ बीस में। और ऊपर जो देख रहे हैं ये ग्यारह सौ चौवन में बनाया गया था।
दोनों नक्शे एक ही इलाके के हैं, दोनों नक्शे एक ही इलाके के हैं, लेकिन अंतर देखिए दोनों में कितना है। ये ग्यारह सौ चौवन में बनाया गया है और नीचे वाला सत्रह सौ बीस में बनाया गया है। अ लॉट ऑफ डिफरेंस, बहुत बड़ा अंतर हमें देखने को यहाँ पे मिल रहा है। दोनों का बिल्कुल कतई डिजाइन, शेप सब अलग-अलग है, ठीक है। चलिए, और दोनों एक ही इलाके के हैं मगर उनमें काफी अंतर है। अल इद्रीसी जो ये वाला नक्श-, नक्शा है के नक्शे में दक्षिण भारत उस जगह है जहां हम आज उत्तर भारत ढूंढेंगे, और श्रीलंका का द्वीप ऊपर की तरफ है, जबकि श्रीलंका का द्वीप कहाँ, बिल्कुल यहाँ पे होता है नीचे की तरफ, बिल्कुल है ना, जो बिल्कुल यहाँ पे वो एक जलधारा है बहुत पतली सी जिससे जुड़ा हुआ है हमारा श्रीलंका और भारतीय भारत। तो श्रीलंका द्वीप का द्वीप ऊपर की तरफ है। जगहों के नाम अरबी में दिए गए हैं और उनमें कुछ जाने पहचाने नाम भी हैं, जैसे कि उत्तर प्रदेश हो गया, ठीक है। मानचित्र एक के बारे में यहाँ पे एक पॉइंट लिखा हुआ कहता है कि बारहवीं सदी के भूगोलवेत्ता अल इद्रीसी का बनाया हुआ दुनिया के नक्शे का एक हिस्सा जिसमें भारतीय उपमहाद्वीप को भूमि से समुद्र तक दिखाया गया है। क्या है सबसे बड़ी बात, भारतीय उपमहाद्वीप को भूमि से समुद्र तक दिखाया गया है। ये भूगोलवेत्ता अल इद्रीसी के माध्यम से, जो कि बारहवीं सदी के भूगोलवेत्ता थे, उनके द्वारा बनाया गया है। तो यहाँ पे कह रहा है इसमें बहुत सारे नाम हैं जो जाने पहचाने हैं, जैसे कि उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश का कन्नौज हो गया, उत्तर प्रदेश का कन्नौज, ठीक है। अब यहाँ पे मानचित्र दो की बात करेंगे। मानचित्र दो ये रहा। पहले मानचित्र के बनने के लगभग 600 वर्ष बाद इसको बनाया गया। कब? 600 साल बाद। इस काल अवधि में उपमहाद्वीप के बारे में सूचनाएं काफी बदल गई थी। भाई 600 साल हो गए तो बहुत सारी जो है कि इंफॉर्मेशंस और बढ़ी होंगी, कुछ जो गलत इंफॉर्मेशंस होंगी वो करेक्ट हुई होंगी, है ना, उनमें बदलाव आया होगा, तो सूचनाएं काफ़ी बदल गई थी। यह नक्शा हमें ज़्यादा परिचित लगेगा, उसमें विशेषकर तटीय इलाकों के बारीक ब्यौरे देख करके आश्चर्य होता है। यूरोप के नाविक और व्यापारी अपनी समुद्र यात्रा के लिए इस नक्शे का इस्तेमाल किया करते थे। ओके, यूरोप के जो नाविक होते थे और व्यापारी होते थे वो अपनी जो समुद्री यात्रा करते थे उसके लिए इस नक्शे का वो इस्तेमाल किया करते थे कि हम कहाँ जा रहे हैं, इस समय हम किस शहर में हैं या किस देश में हैं, ठीक है, कहाँ पे हैं, इसका वो जानकारी यहाँ से मिलती थी। अठारहवीं सदी के आरंभ में ग्विलॉम दलिस्ले के एटलस नूवो के अनुसार ये उपमहाद्वीप इसमें दिखाया गया है। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट पॉइंट की बात करेंगे, देखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट अच्छा चैप्टर है, कंसंट्रेट होकर के पूरे चैप्टर को ठीक से पढ़िए।
इतनी ही महत्वपूर्ण एक और बात यह है कि दूसरे युग तक मानचित्र अंकन का विज्ञान भी बहुत बदल गया था। किस तरीके से मानचित्र का अंकन किया जाता है। इतिहासकार जब बीते युगों के दस्तावेजों, नक्शों और लेखों का अध्ययन करते हैं, जो इतिहासकार हैं वो बीते समय के जो जो दस्तावेज हैं, जो नक्शे हैं या जो लेख मिले हमको, ठीक है, उनका जब अध्ययन करते हैं तो उनके लिए ये, उनके लिए उन सूचनाओं के संदर्भों का, उनकी भिन्न भिन्न ऐतिहासिक पृष्ठभूमियों का ध्यान रखना जरूरी होता है कि इनका हिस्टोरिकल बैकग्राउंड क्या है, ये इन्फॉर्मेशन कहाँ से आई है, इन सब चीज़ों का ध्यान रखना आवश्यक होता है। नई और पुरानी शब्दावली में भी अंतर देखने को मिलता है। अगर समय के साथ साथ सूचनाओं के संदर्भ बदलते हैं, अगर किसी सूचना का संदर्भ बदलता है तो भाषा और अर्थों के साथ क्या होता है, जाहिर सी बात है उसके भाषा में भी कुछ चेंजेस आएगा और उसके अर्थ में भी कुछ चेंजेस आएगा। ऐतिहासिक अभिलेख कई तरह की भाषाओं में मिलते हैं। जो ऐतिहासिक, जो हिस्टोरिकल हमें अभिलेख मिलते हैं वो उसमें कई तरह की भाषाएं होती हैं और ये भाषाएं भी समय के साथ साथ बहुत बदली हैं। उदाहरण के लिए मध्य युग की फारसी आधुनिक फारसी भाषा से भिन्न है। जो मध्य युग की फारसी थी वो आज की फारसी से अलग है। ये भिन्नता सिर्फ व्याकरण और शब्द भंडार में ही नहीं आई है, समय के साथ शब्दों के अर्थ भी बदले हैं। पहले जिस शब्द का अर्थ कुछ और होता था, आज उस शब्द का अर्थ कुछ और है। ऐसा नहीं सिर्फ व्याकरण चेंज हो गई या वोकेबुलरी चेंज हो गई, शब्द भंडार नहीं, जो शब्द हैं उनके अर्थ में भी परिवर्तन आया है। इतनी बात क्लियर है। आगे बढ़ते हैं। उदाहरण के लिए अगर हम बात करें तो हिंदुस्तान शब्द ही ले लीजिए। उदाहरण के लिए हिंदुस्तान शब्द लीजिए। आज हम इसे आधुनिक राष्ट्र, राज्य भारत के अर्थ में लेते हैं। अगर आज हम कहते हैं हिंदुस्तान, यानी कि हम पूरे भारत की बात कर रहे हैं कि हम हिंदुस्तानी हैं। तेरहवीं सदी में जब फारसी के इतिहासकार मिनहाज मिनहाज सिराज ने हिंदुस्तान शब्द का प्रयोग किया था तो उसका आशय पंजाब, हरियाणा और गंगा यमुना के बीच में स्थित जो इलाके थे उनको इंडिकेट करने के लिए इसने हिंदुस्तान शब्द का प्रयोग किया था। और आज वो शब्द पूरे भारत के लिए यूज होने लगा, पूरे भारत के लिए हम प्रयोग करते हैं हिंदुस्तान। आई बात समझ में? तेरहवीं तेरहवीं सदी की बात हो रही है। जो फारसी के इतिहासकार थे मिनहाज सिराज, उन्होंने हिंदुस्तान शब्द का प्रयोग किया था। उस समय उन्होंने इस आशय से प्रयोग किया था, किसके लिए? उन्होंने पंजाब, हरियाणा और गंगा यमुना के बीच में जो स्थान था, गंगा यमुना के बीच में जो इलाके थे, पंजाब, हरियाणा और गंगा यमुना के बीच में जो इलाके थे, उनको जो है कि उनको इंडिकेट करने के लिए, उनको इंगित करने के लिए उनको नाम दिया था हिंदुस्तान। उसने इस शब्द का राजनीतिक अर्थ में उन इलाकों के लिए इस्तेमाल किया जो दिल्ली के सुल्तान के अधिकार क्षेत्र में आते थे। सल्तनत के प्रसार के साथ साथ इस शब्द के अंतर्गत आने वाले क्षेत्र भी बढ़ते चले गए, लेकिन हिंदुस्तान शब्द में दक्षिण भारत का समावेश कभी नहीं हुआ। इसके विपरीत सोलहवीं सदी के आरंभ में बाबर ने, सोलहवीं सदी जब शुरू हुई तो बाबर ने हिंदुस्तान शब्द का प्रयोग इस उपमहाद्वीप के भूगोल, पशु पक्षियों और यहाँ के निवासियों की संस्कृति का वर्णन करने के लिए किया था। यह प्रयोग चौदहवीं सदी के कवि अमीर खुसरो द्वारा प्रयुक्त शब्द हिंद के ही कुछ कुछ समान था। मगर जहां भारत को एक भौगोलिक और सांस्कृतिक सत्व के रूप में पहचाना जा रहा था, वहां हिंदुस्तान शब्द से वे राजनीतिक और राष्ट्रीय अर्थ नहीं जुड़े थे जो आज हम जोड़ते हैं। जो आज हम राजनीतिक और राष्ट्रीय अर्थ जोड़ रहे हैं वो उस समय हिंदुस्तान शब्द के साथ नहीं जुड़े थे। किसी भी शब्द का प्रयोग करने में इतिहासकारों को बहुत सावधानी, सावधान रहना चाहिए, बहुत सावधानी रखनी चाहिए, क्योंकि अतीत में, क्योंकि पास्ट में उन शब्दों के कुछ अलग ही अर्थ थे और आज उन शब्दों के कुछ अलग ही अर्थ हैं। उदाहरण के लिए विदेशी जैसा सी, सीधा साधा शब्द ही ले लीजिए, हमारे लिए आज इसका अर्थ होता है ऐसा व्यक्ति जो भारतीय ना हो उसको हम विदेशी कहते हैं। सिंपल सी बात है। मध्य युग की बात करें, मध्य युग में मानो किसी गांव में, मध्य युग में मानो किसी गांव में आने वाला कोई भी अनजान व्यक्ति, ध्यान दीजिए, मध्य युग में क्या था कि कोई भी अनजान व्यक्ति जो उस समाज या संस्कृति का अंग ना हो विदेशी कहलाता था। ठीक है, आज अगर कोई विदेशी है तो इसका मतलब क्या है, वह भारतीय नहीं है, हम समझते हैं कि वो भारतीय नहीं है। लेकिन मध्य युग में क्या था कि मध्य युग में आ, किसी गांव से, किसी गांव, गांव में आने वाला कोई भी अनजान व्यक्ति जिसको गांव के लोग जानते नहीं हैं, वो दूसरे गांव से आया है, जो उस समाज या संस्कृति का अंग ना हो उसे विदेशी कहा जाता था। तो इस तरीके से बहुत अंतर आ गया शब्दों में। ऐसे व्यक्ति को हिंदी में परदेसी और फारसी में अजनबी कहा जा सकता है। इसलिए नगरवासी के लिए वनवासी विदेशी होता था, वनों में रहने वाला नगरवासियों के लिए विदेशी होता था, जो आज हम दूसरे देशों के व्यक्तियों के लिए प्रयोग करते हैं।
किंतु एक ही गांव में रहने वाले दो किसान अलग-अलग धार्मिक या जाति परंपराओं से जुड़े होने पर भी एक दूसरे के लिए विदेशी नहीं होते थे, अगर वो एक ही गांव के हैं तब। अगर कोई दूसरे गांव से आया है तो वो विदेशी कहलाता था। आज अगर कोई दूसरे गांव से आए और हम उसको विदेशी कह दें तो कितना बड़ा आश्चर्य लगेगा ना सबको, लेकिन पहले यही चलता था। चलिए आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे इतिहासकार और उनके स्रोत की। देखिएगा, इतिहासकार किस युग का अध्ययन करते हैं और उनकी खोज की प्रकृति क्या है, इसे देखते हुए वे अलग-अलग तरह के सोर्सेस का सहारा लेते हैं। उदाहरण के लिए पिछले साल यानी कि कक्षा छः की जो किताब थी उसमें आपने गुप्त वंश के शासकों और हर्षवर्धन के बारे में पढ़ा था। ये जो क्लास सेवन्थ की बुक है इसमें हम मोटे तौर पर 700 से लेकर के साढ़े सत्रह सौ यानी कि 1750 ईस्वी तक लगभग हजार वर्षों के बारे में पढ़ने वाले हैं। आगे बढ़िए, इस काल के अध्ययन के लिए इतिहासकार जिन स्रोतों का प्रयोग करते हैं, ये जो समय था इसको स्टडी करने के लिए इतिहासकार जिन सोर्सेस का प्रयोग करते हैं उनमें आपको बहुत सी बातें ऐसी मिलेंगी जो पिछले युग से वैसी ही चली आ रही हैं और आज भी वैसी ही हैं, और बहुत सारा ऐसा कुछ मिलेगा जो पहले और आज में बहुत अंतर है। इतिहासकार इस काल के बारे में सूचना इकट्ठी करने के लिए अभी भी सिक्कों, शिलालेखों, स्थापत्य यानी कि भवन निर्माण कला और लिखित सामग्री पर निर्भर करते हैं। यानी कि उस समय जो सिक्के किस तरीके के थे, उन पर किस तरीके से आ, क्या अभिलेख थे या उस पर क्या लिखा गया था, शिलालेख क्या थे, शिला यानी कि जो पत्थरों के ऊपर जो लिखा गया था, और भवन निर्माण की कला किस तरीके की थी, उनमें क्या दर्शाया जाता है, इन सब चीज़ों, ये सब चीज़ें आज भी हेल्प करती हैं इतिहासकारों को उस काल के बारे में इंफॉर्मेशन कलेक्ट करने के लिए। पर कुछ बातें पहले से काफ़ी भिन्न भी हैं आज। इस युग में प्रामाणिक लिखित सामग्री की संख्या और विविधता आश्चर्यजनक रूप से बढ़ गई है। इसके आगे इतिहासकार सूचनाओं के दूसरे प्रकार के स्रोतों का क्या करते हैं, इस्तेमाल करते हैं। इस्तेमाल या जैसे ये कह रहा है कि इस्तेमाल धीरे-धीरे कम करने लगे हैं। ठीक है, कहता है कि इसके आगे इतिहासकार सूचनाओं के दूसरे प्रकार के जो स्रोत हैं उनका इस्तेमाल अब यहाँ पे कम करने लगे। और इस समय के दौरान क्या हुआ कि क्रमशः कागज़ जो है वो क्रमशः सस्ता होता गया और बड़े पैमाने पर उपलब्ध भी होने लगा।
लोग यहाँ पे धर्म ग्रंथ, शासकों के वृत्तांत, संतों के लेखन और उपदेश, अर्जियाँ, अदालतों के दस्तावेज, हिसाब और करों के खाते आदि लिखने में इसका प्रयोग करने लगे। किसका प्रयोग? कागज़ का प्रयोग, क्योंकि जो कागज़ था वो धीरे-धीरे क्या होने लगा, यहाँ पे जो कागज़ है वो धीरे-धीरे सस्ता हो गया, ठीक है, तब इसका प्रयोग और बढ़ गया। पॉइंट कहता है कि धनी व्यक्ति, शासक, जन, मठ और मंदिर पांडुलिपियां एकत्रित किया करते थे, ठीक है। इन पांडुलिपियों को पुस्तकालयों और अभिलेखागारों में रखा जाता था, जो पांडुलिपियां हमको मिलती थी। अभिलेखागार क्या होता है? जहाँ पे अभिलेख वगैरह जो हैं वो रखे जाते हैं। ऐसा स्थान जहाँ दस्तावेज़ों और पांडुलिपियों को संग्रहित किया जाता है, उनको सुरक्षित रखा जाता है, उसे हम अभिलेखागार कहते हैं। आज सभी राष्ट्रीय और राज्य सरकारों के अभिलेखागार होते हैं, जहां वे अपने तमाम पुराने सरकारी अभिलेख और लेन देन के ब्यौरों का रिकॉर्ड रखते हैं, उसे अभिलेखागार कहा जाता है। इतनी बात क्लियर होती है, ठीक है। इन अभि इन पांडुलिपियों और दस्तावेजों से इतिहासकारों को बहुत सारी विस्तृत जानकारी मिलती है। भाई उसी को पढ़ करके तो ये लोग अंदाज़ा लगाते हैं, अनुमान लगाते हैं कि ऐसा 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 हुआ होगा, फिर वो शुद्ध भाषा में हमारे लिए कंटेंट तैयार करते हैं या हमको उसकी इंफॉर्मेशन देते हैं शुद्ध सरल भाषा में। मगर साथ ही उनका उपयोग बहुत कठिन होता है। जानकारी तो देते हैं लेकिन उसको जो पांडुलिपि जो भी अभिलेख इनको मिला उसको पढ़ना, उसका अर्थ निकालना कठिन होता है, उसको समझना। उन दिनों छापे खाने तो थे नहीं, प्रिंटिंग प्रेस तो थी नहीं कि जाओ छपवा लो, इसलिए लिपिक या नकल नवीस हाथ से ही पांडुलिपियों की प्रतिकृति बनाते थे। इसका मतलब यह है कि एक कॉपी जो पहले लिखी गई है, कोई भी पांडुलिपि या कोई भी अभिलेख जो लिखा हुआ मिला है, अब उस वो अगर पुराना हो गया है या ठीक से दिख नहीं रहा है तो जाहिर सी बात है वो नष्ट होने वाला है, तो उसकी दूसरी कॉपी तैयार कर ली जाती थी, ठीक है। तो ये क्या हो गया, कोई भी लिपिक या नकल नवीस हाथ से ही पांडुलिपियों की प्रतिकृति बनाते थे, यानी दूसरी उसकी कॉपी बना लेते थे। अगर आपने कभी किसी मित्र के गृह कार्य की नकल उतारी है तो आप जानते होंगे कि यह काम आसान नहीं होता। अगर आपने एग्जाम में किसी की नकल की है, कोई लिख रहा है आप उसकी नकल कर रहे हैं, तो आपको पता होगा कि नकल करना इतना आसान नहीं होता। एक तो उसकी लिखावट समझ में नहीं आती, बहुत सारे शब्द समझ में नहीं आते, तो ये समस्याएं आती हैं। फिर हम अगर हम नकल मार रहे हैं, एक तो टीचर का डर है, दूसरी बात उसकी राइटिंग समझ में नहीं आ रही है, हम थोड़ा बहुत देख लेते हैं, फिर थोड़ा बहुत हम उसमें अपना ऐड कर देते हैं या अनुमान लगाते हैं कि इसने यहाँ पे ये लिखा होगा, हालांकि मेरे समझ में नहीं आ रहा है लेकिन ऐसा इसने लिखा होगा तो हम अनुमान लगा के वो लिख लेते हैं।
तो ये है, कभी-कभी आपको अपने मित्र की लिखावट समझ में नहीं आती होगी और आपको मजबूर होकर के अंदाजा ही लगाना पड़ता होगा कि क्या लिखा गया है। फलस्वरूप आपके लिखे में मित्र के लिखे हुए से कुछ छोटे-मोटे अंतर जरूर आ जाएंगे। यहाँ पे एक पिक्चर आप देख पा रहे हैं जिसमें लिखा है कि यह एक लघु चित्र की प्रतिकृति है जिसमें एक लिपिक जो है, ये कौन है, ये लिपिक है, किसी पांडुलिपि की नकल कर रहा है। इस चित्र का आकार इतना है, इस छोटे आकार के कारण इसे लघु चित्र या मिनिएचर कहा जाता है। ये जो चित्र है इसका आकार छोटा है, इसी वजह से इसे लघु चित्र या मिनिएचर कहा जाता है। कभी-कभी इन लघु चित्रों का प्रयोग लेख में आई पांडुलिपियों को स्पष्टता प्रदान करने के लिए किया जाता था। ये इतने सुंदर होते थे कि आगे चलकर संग्रहकर्ता अक्सर इन चित्रों को पांडुलिपियों से अलग करके बेचने लग गए। ये जो महाशय हैं ये क्या कर रहे हैं, ये यहाँ पे एक पुराना रजिस्टर इनको कोई मिला है, अब उससे इसको ये क्या कर रहे हैं, दोबारा लिख रहे हैं, ठीक है। और जब ये लिख रहे होंगे तो जाहिर सी बात है जिसने इस कॉपी को लिखा होगा उनके कुछ शब्द इनके समझ में नहीं आए होंगे या नहीं आएंगे, या इनको ऐसा लगेगा कि यहाँ पे ये शब्द प्रयोग नहीं होना चाहिए था, ये वाक्य यहाँ पे प्रयोग नहीं होना चाहिए था, तो उसमें ये अपना ऐड कर देते हैं। फिर जब इनकी कॉपी कोई दूसरा लिखेगा कुछ सौ साल बाद, तो फिर उसे लगेगा कि इन्होंने ये शब्द ठीक नहीं लिखा, ये वाक्य ठीक नहीं लिखा, तो वो कुछ इसमें परिवर्तन कर देगा। तो इस तरीके से जो मूल कॉपी होती है उसके कई, उसके जो अलग-अलग कॉपियां बनती हैं फिर उसमें भिन्नता आ जाती है। जो मेन, जो मेन, अ, कॉपी लिखी गई, जो मूल है, उसी की जो कितनी कॉपियां बनेंगी उसमें कहीं ना कहीं अंतर देखने को मिल जाएगा, मिलता रहता है। इतनी बात क्लियर हो गई, ठीक है। तो यहाँ पे कह रहा है कि इसमें मित्र के लिखे हुए में और हमारे लिखे हुए में छोटे-मोटे क्या होते हैं, अंतर आ जाते हैं, लेकिन महत्वपूर्ण अंतर आ जाते हैं। ओके, अब आगे पॉइंट को समझिए। देखिए पॉइंट कहता है कि पांडुलिपि की प्रति बनाने में भी कुछ-कुछ यही होता है। प्रतिलिपियां बनाते हुए लिपिक छोटे-मोटे फेरबदल करते चलते थे। कहीं कोई शब्द बदल दिया, कहीं कोई वाक्य बदल दिया, कुछ समझ में नहीं आते थे, कुछ उन्हें लगता था कि ये नहीं होना चाहिए तो वो अपना डाल देते थे। सदी दर सदी प्रतिलिपियों की भी प्रतिलिपियां बनती रहीं और अंततः एक ही मूल ग्रंथ की भिन्न-भिन्न प्रतिलिपियां एक दूसरे से बहुत अलग हो गईं। ग्रंथ एक ही है लेकिन उसकी जितनी भी कॉपियां लिखी गई, प्रतिलिपियां लिखी गई, वो एक दूसरे से अलग होती चली गई, क्योंकि भाई पहले उन्होंने लिखा फिर इन्होंने लिखा, तो उसमें बदलाव आ गया। इससे बड़ी गंभीर समस्या उत्पन्न हो गई, क्योंकि आज हमें लेखक की मूल पांडुलिपि शायद ही कहीं मिलती है। हमें बाद के जो लिपिक जिन्होंने उसकी कॉपी की थी उनके द्वारा जो बनाई गई प्रतिलिपि है उसी पर हमें पूरी तरह निर्भर होना पड़ होना पड़ता है, उसी पर विश्वास करना पड़ता है कि हाँ यही लिखा होगा लेखक ने। इसलिए इस बात का अंदाज़ा लगाने के लिए कि मूलतः लेखक ने क्या लिखा था, इतिहासकारों को एक ही ग्रंथ की विभिन्न प्रतिलिपियों का अध्ययन करना पड़ता है कि मूल ग्रंथ क्या था, फिर उसके बाद इसकी जो कॉपियां बनी उन्होंने क्या क्या लिखा। इतिहासकार एक ही कॉपी, एक ही मूल ग्रंथ के कई सारी कॉपियों को भी पढ़ते थे, प्रतिलिपियों को पढ़ते थे, तब उन्हें पूरा प्रॉपर जानकारी हो पाती थी। इतनी बात हो गई। यहाँ पे एक पॉइंट है, देखिए ये लिखा पॉइंट कहता है कि लिखावट की भिन्न प्रकार की शैलियों के कारण फारसी और अरबी पढ़ने में कठिनाई हो सकती है। ठीक है, नस्तलिक लिपि बाईं ओर है, यहाँ पे नस्तलिक लिपि जो है वो बाईं ओर है, जिसमें वर्ण जोड़कर धारा प्रवाह रूप से लिखे जाते हैं, वर्ण जोड़कर धारा प्रवाह रूप से लिखे जाते हैं। फारसी अरबी के जानकारों के लिए इस लिपि को पढ़ना आसान होता है। शिक, शिकस्त लिपि दाईं ओर है, अधिक सघन, संक्षिप्त और कठिन है। यहाँ पे आप इमेज देख पा रहे होंगे दोनों लिपियों के, एक लिपि ये है, दूसरी ये है। ये जो लिपि है जो कि बाईं ओर है, ये क्या है कि इसमें वर्ण जोड़कर इसको धारा प्रवाह लिखा जाता है, और दूसरी तरफ ये जो शिकस्त लिपि है ये बहुत सघन, सघन का मतलब देखिए कितना क्लोज लिखा हुआ है, बहुत क्लोज लिखा हुआ है, संक्षिप्त लिखा है, ये बड़ा कठिन है इसको पढ़ना। तो ये होता है अलग अलग जो जो लिखावट की जो भिन्न प्रकार की शैलियाँ होती हैं, फिर इनको पढ़ने में बड़ी कठिनाई होती है। अब यहाँ पे देखिए चैप्टर बड़ा है, समझते चलिए। कई बार लेखक स्वयं भी समय समय पर अपने मूल वृत्तांत में संशोधन करते रहते थे। ठीक है, चौदहवीं शताब्दी के इतिहासकार जियाउद्दीन बर्नी ने अपना वृत्तांत पहली बार तेरह सौ छप्पन में और दूसरी बार इसके दो वर्ष बाद लिखा था। इतिहासकार जियाउद्दीन बर्नी ने अपना वृत्तांत पहली बार कब लिखा था? तेरह सौ छप्पन में। लेकिन उन्नीस सौ इकहत्तर तक इतिहासकारों को पहली बार वाले वृत्तांत की जानकारी ही नहीं थी कि ये लिखा भी गया है। यह पुस्तकालयों के विशाल संग्रहों में कहीं दबा पड़ा था, जिसे बाद में इसकी जानकारी मिल पाई। नए सामाजिक और राजनीतिक समूह को समझ लेते हैं। देखिएगा, नए सामाजिक और राजनीतिक समूह की बात करेंगे। सन 700 से 1750 के बीच कि हज़ार वर्षों का अध्ययन इतिहासकारों के आगे भारी चुनौती रखता है कि आप एक हज़ार वर्ष का अध्ययन कर रहे हैं तो बहुत मेहनत इसमें लगती होगी। मुख्य रूप से इसलिए कि इस पूरे काल में बड़े पैमाने पर और अनेक तरह के परिवर्तन हुए। इस काल में अलग-अलग समय पर नई प्रौद्योगिकी के दर्शन होते हैं, जैसे सिंचाई में रहट, कताई में चरखे और युद्ध में आग्नेयास्त्रों, बारूद वाले हथियार का इस्तेमाल होना। इस उपमहाद्वीप में नई तरह का खान-पान भी आया। आलू, मक्का, मिर्च, चाय और कॉफ़ी भी जो है भोजन में शामिल हुए। ध्यान रहे कि ये तमाम परिवर्तन, नई प्रौद्योगिकियां और फसलें उन लोगों के साथ आए जो नए विचार भी लेकर आए थे। वो नए विचार लेकर के आए, नई चीज़ों को लेकर के आए, नए ज्ञान को लेकर के आए और फिर उन्होंने नई तरीके से काम को करना शुरू किया। परिणाम स्वरूप ये काल, ये समय आर्थिक, राजनीतिक, सामाजिक और सांस्कृतिक परिवर्तनों का भी काल माना जाता है। इस युग में लोगों की गतिशीलता, एक स्थान से दूसरे स्थान पर आना जाना भी बहुत बढ़ गया था। अक्सर अवसर की तलाश में लोगों के झुंड के झुंड दूर दूर की यात्राएं करने लगे थे। इस उपमहाद्वीप में अपार संपदा और अपना भाग्य गढ़ने के लिए अपार संभावनाएं मौजूद की मौजूद थी। और इस काल में जिन समुदायों का महत्व बढ़ा उनमें से एक समुदाय था राजपूत, जिसका नाम राजपुत्र से निकला है। राजपुत्र का मतलब होता है राजा का पुत्र। इतनी बात क्लियर है? ठीक है। यहाँ पे अब आप देख पा रहे होंगे एक पिक्चर है, चित्र है, यहाँ पे चित्र तीन दिया है। ये रहट है डियर फ्रेंड। यहाँ पे इसको क्या नाम दिया गया है? इसको नाम दिया गया है रहट। आगे पॉइंट को देखिए, चैप्टर बड़ा है, आराम से इसको पढ़ते चलिए। आठवीं से चौदहवीं सदी के बीच ये नाम आमतौर पर, कौन सा नाम? राजपुत्र, राजपूत जिसे कहते हैं। ये नाम आमतौर पर योद्धाओं के उस समूह के लिए प्रयोग होता था जो क्षत्रिय वर्ण के होने का दावा करते थे, उन्हें राजपूत कहा जाता था। राजपूत शब्द के अंतर्गत केवल राजा और सामंत वर्ग ही नहीं बल्कि वे सेनापति और सैनिक भी आते थे जो पूरे उपमहाद्वीप में अलग-अलग शासकों की सेनाओं में सेनाओं में सेवा कर रहे थे, वो भी इसमें इंक्लूड थे। ऐसा नहीं कि सिर्फ राजा और सामंत ही आते थे। कवि और चारण राजपूतों की आचार संहिता, प्रबल पराक्रम और स्वामी भक्ति का गुणगान करते थे। कौन? कवि और चारण। इस युग में राजनीतिक दृष्टि से महत्व हासिल करने के अवसरों का लाभ मराठा, सिख, जाट, अहोम और कायस्थ आदि समूहों ने भी उठाया था। ठीक है, कायस्थ यानी कि मुख्यतः लिपिकों और मुंशियों का काम करने वाली जो जाति थी उन्होंने भी इसका लाभ उठाया। इस पूरे काल के दौरान क्रमशः जंगलों की कटाई हो रही थी और खेती का इलाका बढ़ता जा रहा था। कुछ क्षेत्रों में ये परिवर्तन अन्य क्षेत्रों की अपेक्षा अधिक तेजी से और पूरे तौर पर हुआ।
पर्यावास में परिवर्तन के कारण, पर्यावास का मतलब क्या होता है, यहाँ पे लिखा हुआ है पर्यावास, ये देखिए समझिए। पर्यावास का इसका तात्पर्य है किसी भी क्षेत्र के पर्यावरण और वहाँ के रहने वालों की सामाजिक और आर्थिक जीवन शैली को हम पर्यावास कहते हैं। ठीक है, इतनी बात क्लियर है, पर्यावास को समझ लिया आपने। पर्यावास में परिवर्तन के कारण यानी कि वहाँ पे जो रह रहे लोग थे और वहाँ का जो एटमॉस्फेयर था उन और लोगों की जो सामाजिक और आर्थिक जो जीवन शैली थी उसमें परिवर्तन के कई कारण, पर्यावास में परिवर्तन के कारण कई वनवासियों को मजबूर होकर अपना स्थान छोड़ना पड़ा। कुछ और वनवासी जमीन की जुताई करने लगे, किसान बन गए। कृषकों के ये नए समूह क्षत्रिय क्षेत्रीय बाजारों, मुखियाओं, पुजारियों, मठों और मंदिरों से प्रभावित होने लगे। वे बड़े और जटिल समाजों के अंग भी बन गए। उन्हें टैक्स चुकाना पड़ता था और स्थानीय मालिक वर्ग की बेगार भी करनी पड़ती थी। बेगार का मतलब जिसमें कोई धन नहीं दिया जाता, आपसे सिर्फ काम करवाया जाता है। रिजल्ट ये हुआ कि किसानों के बीच आर्थिक और सामाजिक अंतर उभरने लगे। ठीक है, कोई ज़्यादा समृद्ध होने लगा तो कोई गरीबी की गर्त में जाने लगा। कुछ के पास ज़्यादा उपजाऊ जमीन होती थी, कुछ लोग मवेशी भी पालते थे और कुछ लोग खेती से खाली समय में दस्तकारी आदि का कुछ काम कर लेते थे। जैसे जैसे समाज में अंतर बढ़ने लगा, लोग जातियों और उपजातियों में बांटे जाने लगे। ये जाति हो गई, ये उपजातियां हो गई, तुम इस जाति के हो गए, और उनका बैकग्राउंड और व्यवसाय के आधार पर उन्हें समाज में ऊंचा या नीचा दर्जा दिया जाने लगा। यानी कि जाति उपजाति में लोग बांटे जाने लगे, उनका बैकग्राउंड दे करके, पृष्ठभूमि दे करके कि ये पहले क्या काम करता था और इसका व्यवसाय क्या था, उसके आधार पर उसको समाज में ऊंचा या नीचा माना जाने लगा। लेकिन ये दर्जे स्थायी नहीं थे। किसी जाति विशेष के सदस्यों के हाथों में कितनी सत्ता, प्रभाव और संसाधनों का नियंत्रण है, इसके आधार पर उसके दर्जे बदलते रहते थे। किस आधार पर दर्जे बदलते थे? तो किसी जाति विशेष के सदस्यों के हाथों में कितनी सत्ता है, उसका प्रभाव कितना है और संसाधनों का नियंत्रण उसके पास कितना है, इसके आधार पर दर्जे उनके बदलते रहते थे। एक ही जाति का किसी क्षेत्र में कोई दर्जा हो सकता है और किसी अन्य क्षेत्र में कोई और। इस क्षेत्र में उसका कोई उस, उसे कोई और दर्जा दिया गया है, वो दूसरे क्षेत्र में जाएगा तो वहां पे उसे कोई और दर्जा दिया जा सकता है। इस तरीके से आगे बात करेंगे। अपने सदस्यों के व्यवहार का नियंत्रण करने के लिए जातियां स्वयं अपने अपने नियम बनाती थी। अपने सदस्यों के व्यवहार को कंट्रोल करने के लिए जातियां क्या करती थी, स्वयं अपने अपने नियम बनाती थी। इन नियमों का पालन जाति के बड़े बुजुर्गों की एक सभा करवाती थी। जाति के जो बड़े बुजुर्ग होते थे वो इन नियमों का पालन करवाते थे, जिसे कुछ इलाकों में जाति पंचायत कहा जाता था।
लेकिन जातियों को अपने निवास के गांव के रिवाजों का पालन भी करना पड़ता था। इसके अलावा कई गांवों पर मुखियाओं का शासन होता था। जो गांव का मुखिया होता था उसका शासन होता था गांव पर। मिल मिलाकर वे किसी राज्य की एक छोटी इकाई भर हुआ करते थे। क्षेत्र और साम्राज्य की बात करेंगे। देखिए, चोल जो कि हम चैप्टर सेकंड में पढ़ेंगे, तुगलक जो हम चैप्टर थ्री में पढ़ेंगे, मुगल जो हम चैप्टर फोर में पढ़ेंगे। जैसे बड़े बड़े राज्यों के अंतर्गत कई सारे क्षेत्र आ जाते थे। दिल्ली के सुल्तान गयासुद्दीन बलबन की प्रशंसा में एक संस्कृत प्रशस्ति में उसे एक विशाल साम्राज्य का शासक बताया गया है। प्रशस्ति जो हमने पीछे पढ़ा था, प्रशस्ति का मतलब क्या होता है? प्रशस्ति का शाब्दिक अर्थ होता है प्रशंसा, ठीक है, प्रेज, जो राजा की, जिसमें राजा की प्रशंसा की जाती है, ठीक है, राजा का गुणगान बखान किया जाता है, उसे प्रशस्ति कहते हैं। तो शासक बताया गया है जो पूर्व में बंगाल यानी कि गौड़ से लेकर पश्चिम में अफगानिस्तान के गजनी यानी गज्जन तक फैला हुआ था और जिसमें संपूर्ण दक्षिण भारत यानी द्रविड़ भी आ जाता था। गौड़, आंध्र, केरल, कर्नाटक, महाराष्ट्र और गुजरात आदि भिन्न भिन्न क्षेत्रों के लोग और लोग जो हैं वो उसकी सेना के आगे पलायन कर जाते थे। उसकी सेना के आगे वो क्या कर जाते थे? पलायन कर जाते थे। ठीक है, यहाँ पे एक छोटा सा मानचित्र आपके सामने दिया गया है और ये कहता है कि मानचित्र थ्री है ये, जो मिस्र के शिहाबुद्दीन उमरी के द्वारा रचित मसालिक अल अब्जर अबसर मी अबसर फी ममालिक अल अमसर के अनुसार मोहम्मद तुगलक के राज्यकाल में दिल्ली सल्तनत के अंतर्गत आने वाले प्रांतों का उल्लेख इसमें किया गया है। ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, जहां बहुत इंपॉर्टेंट होगा वो हम आपको बता देंगे। ठीक है, बस थारोली इस चैप्टर को पूरा पढ़ लीजिए। इतिहासकार विजय अभियान के इन दावों को अतिशयोक्तिपूर्ण मानते हैं कि ये तो बड़ा अतिशयोक्तिपूर्ण बात है। ठीक है, साथ ही वे ये समझने की कोशिश में भी लगे रहते हैं कि शासक लोग इस उपमहाद्वीप के भिन्न भिन्न भागों पर अपने अधिकारों का उल्लेख क्यों करते रहते थे, क्या उनको मतलब इससे मतलब था, क्या चाहिए होता था। भाषा और क्षेत्र की अगर बात करें तो सन 1318 में कवि अमीर खुसरो ने इस बात पर गौर किया था कि इस देश के हर क्षेत्र की एक अलग भाषा है। सिंधी, लाहौरी, कश्मीरी, दा द्वार समुद्री है ना, जो कि दक्षिण कर्नाटक में है, तेलंगानी जो आंध्र प्रदेश में, गुजरी गुजरात में, मा महाबरी तमिलनाडु में, गौड़ी बंगाल में, अवधी पूर्वी उत्तर प्रदेश में और हिंदवी दिल्ली के आसपास के क्षेत्र में बोली जाने वाली भाषाएं हैं। ठीक है, आगे बात करेंगे।
अमीर खुसरो ने आगे बतलाया है कि इन भाषाओं के विपरीत एक भाषा संस्कृत भी है जो किसी विशेष क्षेत्र की भाषा नहीं है। यह एक कैसी भाषा है? यह एक प्राचीन भाषा है जिसे केवल ब्राह्मण जानते हैं, आम जनता इसे नहीं जानती है। फिर क्या हुआ, आगे बढ़ेंगे, पॉइंट को समझिए। सन सन 700 तक कई क्षेत्रों के अपने अपने भौगोलिक आयाम तय हो चुके थे और उनकी अपनी भाषा तथा सांस्कृतिक विशेषताएं भी स्पष्ट हो गई थी। ठीक है, चैप्टर सेवन में आपको इनके बारे में और अधिक जानकारी मिलेगी। ये क्षेत्र विशेष शासकों राजवंशों से भी जुड़ गए थे, इसीलिए क्योंकि ये जो चैप्टर है, ये जो बाकी चैप्टर्स आगे आने वाले हैं उनका ये आधार है, उनका ये बेस है। हम इसको समझेंगे तभी आगे के चैप्टर्स को समझ पाएंगे। इससे बहुत ज़्यादा प्रश्न पूछे नहीं गए हैं, लेकिन चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है, बेस है, आधार है आगे आने वाले चैप्टर्स का। ये क्षेत्र विशेष शासक राजवंशों से भी जुड़ गए थे। इन राज्यों के बीच काफ़ी टकराहटें चलती रहती थीं। कभी-कभी चोल, खलजी, तुगलक और मुगल जैसे राजवंश अनेक क्षेत्रों में फैला एक विशाल साम्राज्य भी खड़ा कर लेते थे। ये सभी साम्राज्य समान रूप से स्थिर या सफल नहीं हो पाते थे कि मतलब सभी राज्य अगर ये जो है कि खड़े कर लिए गए हैं तो सभी साम्राज्य एक समान चल रहे हैं और स्थिर हैं, सफल हो गए हैं, ऐसा नहीं। कुछ साम्राज्य सफल हो जाते थे, कुछ जो है कि गर्त में चले जाते थे। आगे बढ़ेंगे, देखिए पॉइंट कहता है 18वीं सदी में मुगल वंश पतन के ढलान पर था। 18वीं सदी में मुगल वंश, फलस्वरूप हुआ क्या, क्षेत्रीय राज्य फिर से उभरने लगे। जो क्षेत्रीय राज्य थे वो फिर से उभरने लगे। चैप्टर एट में इसको समझेंगे। लेकिन वर्षों से जो सर्वक्षेत्रीय साम्राज्य का शासन चल रहा था उससे क्षेत्रों की जो प्रकृति वो बदल गई थी। उन पर कई छोटे बड़े राज्यों का शासन चलता रहा था और उन राज्यों की बहुत सी बातें इस उपमहाद्वीप के अधिकतर भाग पर फैली फैले इन क्षेत्रों को विरासत में मिली थी। इस तथ्य का पता हमें उन कई परंपराओं से लगता है जो इन क्षेत्रों में उभरी थी। इन परंपराओं में कुछ एक दूसरे से भिन्न और कुछ एक समान है। ऐसी परंपराएं हमें प्रशासन, अर्थव्यवस्था के प्रबंधन, उच्च संस्कृति और भाषा के संदर्भ में मिलती हैं। सन 700 से लेकर 1750 के बीच के हजार वर्षों में इन विभिन्न क्षेत्रों की प्रकृति एक दूसरे से कटकर अलग-अलग नहीं पनपी थी। हालांकि उनके चरित्र की अपनी विशेषताएं बनी रही थी, मगर समन्वय की सर्वक्षेत्रीय ताकतों का भी का प्रभाव भी उन पर देखने को मिला, उन पर पड़ा। ठीक है, आगे पुराने और नए धर्म की हम बात करेंगे। देखिएगा बहुत अच्छा टॉपिक है, पुराने और नए धर्म की बात करेंगे यहाँ से।
इतिहास के जिन हजार वर्षों की पड़ताल हम कर रहे हैं, जिन हजार वर्षों के बारे में हम पढ़ रहे हैं, जांच पड़ताल चल रही है, इनके दौरान धार्मिक परंपराओं में कई बड़े परिवर्तन आए। जो धार्मिक परंपराएं थी उनमें भी कई बड़े परिवर्तन आए। दैविक तत्व में लोगों की आस्था कभी-कभी बिल्कुल ही व्यक्तिगत स्तर पर होती थी, मगर आमतौर पर इस आस्था का स्वरूप सामूहिक होता था। किसी दैविक तत्व में सामूहिक आस्था यानी धर्म प्रायः स्थानीय समुदायों के सामाजिक और आर्थिक संगठन से संबंधित होती थी। जैसे जैसे इन समुदायों का सामाजिक संसार बदलता गया, वैसे ही इनकी आस्थाओं में भी परिवर्तन आता चला गया। आज हम जिसे हिंदू धर्म कहते हैं उसमें भी इसी युग में महत्वपूर्ण बदलाव आए। इन परिवर्तनों में से कुछ थे नए देवी देवताओं की पूजा शुरू हुई, राजाओं द्वारा मंदिरों का निर्माण शुरू हुआ, समाज में पुरोहितों के रूप में ब्राह्मणों का बढ़ता महत्व और बढ़ती सत्ता देखने को मिली। जो ब्राह्मण थे उनका महत्व बढ़ रहा था और क्योंकि नए देवी देवताओं की पूजा अर्चना बढ़ रही थी, ब्राह्मण इनकी पूजा क्या करते थे, इनके जो है कि इनके बारे में लोगों को बताते थे और इसी वजह से इनका महत्व बढ़ा, सत्ता भी बढ़ी। संस्कृत ग्रंथों के ज्ञान के कारण समाज में ब्राह्मणों का बड़ा आदर होता था क्योंकि उन्हें संस्कृत ग्रंथों का ज्ञान था। इनके संरक्षक थे नए नए शासक जो स्वयं प्रतिष्ठा की चाह में थे। इनके संरक्षक थे, उनको खुद प्रतिष्ठा चाहिए होती थी। इन संरक्षकों का समर्थन होने के कारण समाज में इनका दबदबा और भी बढ़ गया था। ठीक है, अब आगे देखिए संरक्षक क्या होता है। कोई प्रभावशाली धनी व्यक्ति जो किसी कल्प कलाकार, शिल्पकार, विद्वान या अभिजात जैसे किसी अन्य व्यक्ति को मदद या सहारा दे, उसे संरक्षक कहते हैं। चलिए आगे पॉइंट को समझिए। देखिएगा पॉइंट क्या कहता है। क्या हुआ कि इस युग में एक महत्वपूर्ण परिवर्तन भक्ति की अवधारणा के रूप में आया। इसमें ईश्वर की कल्पना एक ऐसे प्रेमल इष्ट देवी देवता के रूप में की गई थी जिस तक पुजारियों के विशद कर्मकांड के बिना ही भक्त स्वयं पहुंच सके। यानी कि जो पुजारियों के जो कर्मकांड वगैरह हैं, हवन वगैरह हैं, उनके बिना ही भक्त स्वयं वहां तक पहुंच सके। ठीक है, इस विषय में और साथ ही दूसरी परंपराओं के बारे में आपको चैप्टर सिक्स में जानकारी मिलेगी। यही वो युग था जिसमें इस उपमहाद्वीप में नए नए धर्मों का भी आगमन हो रहा था, नए नए धर्म इसमें शामिल हो रहे थे। कुरान शरीफ का संदेश भारत में पहले पहल सातवीं सदी में व्यापारियों और आप्रवासियों के जरिए पहुंचा।
मुसलमान कुरान शरीफ को अपना धर्म ग्रंथ मानते हैं, जाहिर सी बात है। केवल एक ईश्वर अल्लाह की सत्ता को स्वीकार करते हैं। मुसलमान कहते हैं कि सिर्फ एक ही ईश्वर है, एक ही अल्लाह है, वो उसी की सत्ता में स्वीकार करते हैं, जिसका प्रेम, करुणा और उदारता अपने में आस्था रखने वाले हर व्यक्ति को गले लगाता है, चाहे उस व्यक्ति की सामाजिक पृष्ठभूमि कुछ भी रही हो। कई शासक इस्लाम और इसके विद्वान धर्मशास्त्रियों और न्यायशास्त्रियों अर्थात उलेमा को संरक्षण देते थे। हिंदू धर्म की ही भांति इस्लाम के अनुयायी भी अपने धर्म की अलग-अलग तरह से व्याख्या करते थे। यानी कि हिंदू धर्म की भांति जिस तरीके से हिंदू धर्म के लोग अपने धर्म की अलग-अलग तरह से व्याख्या करते थे, उसी तरीके से इस्लाम को मानने वाले भी अपने धर्म की अलग तरह से चर्चा करते थे। मुसलमानों में कुछ शिया थे जो पैगम-, जो पैगंबर साहब के दामाद अली को मुसलमानों का विधि सम्मत नेता मानते थे। कुछ सुन्नी थे जो खलीफाओं के प्रभुत्व को स्वीकार करते थे। इस्लाम के आरंभिक दौर में इस धर्म का नेतृत्व करने वाले खलीफा, इस धर्म का जो नेतृत्व करते थे उन्हें खलीफा कहा जाता था और आगे भी इनकी परंपरा चलती रही। इस्लामी न्याय सिद्धांत विशेषकर भारत में हनफी और शफी ऐसे सिद्धांत हैं कि विभिन्न परंपराओं में भी कई महत्वपूर्ण अंतर रहे हैं। ऐसे ही धर्म सिद्धांतों और रहस्यवादी विचारों को लेकर विभिन्नताएं देखने को मिलती हैं। समय और इतिहास के कालखंडों पर अगर हम विचार करें तो देखिए, इतिहासकार क्या है कि समय को केवल घड़ी या कैलेंडर की तरह नहीं देखते कि पहले क्या समय था, क्या कैलेंडर था, कौन सी दिन तारीख थी, नहीं, नहीं देखते। यानी कि केवल घंटों, दिन या वर्षों के बीतने के रूप में ही नहीं देखते हैं। उनका नज़रिया यह है कि समय सामाजिक और आर्थिक संगठन में आने वाले परिवर्तनों को झलकाता है। जो समय है ये सामाजिक और आर्थिक संगठन में जो परिवर्तन आया, जो सामाजिक स्थिति में परिवर्तन आया, जो आर्थिक स्थिति में परिवर्तन आया, जो लोगों के जीवन में बदलाव देखने को मिला, ये दिखलाता है कि विचारों और विश्वासों में कितना स्थायित्व रहा, कितना परिवर्तन आया। अगर पास्ट को समान विशेषता रखने वाले कुछ बड़े-बड़े हिस्सों, युगों और कालों में बांट दिया जाए तो समय का अध्ययन कुछ आसान हो जाता है। आगे बढ़ेंगे। 19वीं सदी के मध्य में अंग्रेज इतिहासकारों ने भारत के इतिहास को तीन युगों में बांटा था, हिंदू युग, मुस्लिम युग और ब्रिटिश। ठीक है, भारत के इतिहास को तीन युगों में बांट दिया, हिंदू, मुस्लिम, ब्रिटिश। ये जो विभाजन है यहाँ पे, ये विभाजन, अ, इस विचार पर आधारित था कि शासकों को धर्म ही एकमात्र महत्वपूर्ण ऐतिहासिक परिवर्तन होता है। क्या होता है देखिए, थोड़ा सा सेट कर लेते हैं।
इस विचार पर आधारित था कि शासकों का धर्म ही एकमात्र महत्वपूर्ण ऐतिहासिक परिवर्तन होता है, उनका धर्म और अर्थव्यवस्था, समाज और संस्कृति में और कोई भी परिवर्तन, कोई भी महत्वपूर्ण बदलाव नहीं आता। इस दृष्टिकोण से इस उपमहाद्वीप की अपार विविधता की भी उपेक्षा हो जाती है। जो अपार विविधता, जो भिन्नता देखने को मिलती है, उसकी भी थोड़ी बहुत उपेक्षा हो जाती है। इस काल विभाजन को, ये जो काल विभाजन हुआ, ठीक है, हिंदू मुस्लिम ब्रिटिश के आधार पर, इसको आज बहुत कम इतिहासकार ही एक्सेप्ट करते हैं। अधिकतर इतिहासकार आर्थिक और सामाजिक कारकों के आधार पर ही पास्ट के विभिन्न कालखंडों की विशेषताएं तय करते हैं। किसके आधार पर? आर्थिक और सामाजिक कारकों के आधार पर। पिछले साल यानी कि क्लास सिक्स की जो पुस्तक हम पढ़ रहे थे उसमें प्राचीन समाजों के कई प्रकारों का समावेश था। जैसे हमने शिकारी संग्राहक के बारे में पढ़ा, आखेटक के बारे में पढ़ा, प्रारंभिक दौर के जो कृषिकर्मी थे, शहरों और गांव के निवासी थे, प्रारंभिक दौर के राज्य और साम्राज्य थे, ये हमने पढ़ा। इस साल आप जो इतिहास पढ़ेंगे, चैप्टर क्लास सेवन्थ की जो बुक हम पढ़ रहे हैं, उसे प्रायः मध्यकालीन इतिहास कहा जाता है। क्या कहा जाता है? ये जो हम ये जो हम क्लास सेवन्थ की हिस्ट्री आज से हम शुरू किए हैं, इस इसमें जो हिस्ट्री आपको पढ़ाई जा रही है ये मध्यकालीन इतिहास कही जाती है। इसमें आपको कृषक समाजों के विस्तार, क्षत्रिय, क्षेत्रीय और साम्राज्यिक राज्यों के उदय, कभी-कभी तो ग्रामवासियों और वनवासियों की कीमत पर, प्रधान धर्मों के रूप में हिंदू धर्म, इस्लाम धर्म के विकास और यूरोप से व्यापारी कंपनियों के आगमन के बारे में और विस्तार से जानकारी हमको इस इस क्लास सेवन्थ में मिलने वाली है। ठीक है, पॉइंट को देखिए। भारत के इतिहास के ये हजार साल अनेक बदलावों के साक्षी रहे हैं। ये जो हजार साल हैं आपके, 700 से लेकर के 1750 तक का जो समय हम इसमें पढ़े हैं चैप्टर में, इनमें बहुत सारे बदलाव देखने को मिले हैं। आखिर 16वीं और 18वीं शताब्दियों, 8वीं या 11वीं शताब्दियों से काफ़ी भिन्न थी ये, इसलिए इस सारे काल को एक ऐतिहासिक इकाई के रूप में देखना समस्याओं से खाली नहीं है। फिर मध्यकाल की तुलना अक्सर आधुनिक काल से की जाती है। आधुनिकता के साथ भौतिक उन्नति और बौद्धिक प्रगति का भाव जुड़ा हुआ है। इससे आशय ये निकलता है कि मध्यकाल जो है वो रूढ़िवादी था और उस दौरान कोई परिवर्तन हुआ ही नहीं, लेकिन हम जानते हैं कि ऐसा नहीं था, चेंजेस तो आए, परिवर्तन तो देखने को मिला। अब यहाँ से ये आगे कुछ खास इंपॉर्टेंट नहीं है, चैप्टर भी हमारा कंप्लीट हो गया। इस चैप्टर से जो कुछ दो चार छः प्रश्न पूछे गए वो हम आपको नेक्स्ट क्लास में कराएंगे, ठीक है। और ये चैप्टर पढ़ना जरूरी था, हम चाहते इसको छोड़ सकते थे, लेकिन इसके आधार पर जो आगे चैप्टर्स हमको मिलेंगे वहाँ हमें ये चैप्टर हेल्प करेगा, ठीक है। तो इसलिए इस चैप्टर को पढ़ना आशा ज़रूरी था और हम छोड़ कुछ भी नहीं सकते, सब कुछ इंपॉर्टेंट है और कुछ भी इंपॉर्टेंट नहीं है। आई बात समझ में, इस बात को हमेशा ध्यान रखिएगा। तो क्लास कैसी रही कमेंट करके बताइएगा, बस आपको एक बार हमने पढ़ा दिया है और अच्छा चैप्टर था। मिलते हैं बहुत जल्दी नेक्स्ट क्लास में।